Social Media से प्रसिद्ध हुए बाल संत के नाम से मशहूर Abhinav Arora को Swami Rambhadracharya की नाराजगी झेलनी पड़ी। Social Media पर एक Clip Viral हो रही है जिसमें Abhinav मंच पर संगीत का आनंद लेते और ताली बजाते हुए कथित तौर पर एक Instagram Reel बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि जैसे ही वह ताली बजाकर राम नाम के जयकारे लगाने शुरू करते हैं, तभी Swami Rambhadracharya ने टोकते हुए कहा कि इनको नीचे जाने के लिए कहो। स्वामी जी की बात सुनते ही मंच पर मौजूद सेवादारों ने तुरंत Abhinav Arora को मंच से नीचे उतार दिया। इससे जुड़े वीडियो को एक्स पर कई यूजर्स ने शेयर किया है। Swami Rambhadracharya महान संत हैं, उनके प्रवचन सुनने के लिए दूर दूर से भक्त पहुंचते हैं। Abhinav Arora के माता पिता का दावा है कि उनका बेटा आध्यात्म की ओर बढ़ चुका है और अध्यात्म में गहरी रुचि रखता है। Abhinav कृष्ण का एक दस वर्षीय स्वयंभू भक्त है जिसे बाल संत बाबा कहा जाता है, जिसे अक्सर सार्वजनिक समारोहों और Social Media पर आध्यात्मिक वीडियो साझा करते देखा जाता है। लेकिन हाल ही में Abhinav Arora को Swami Rambhadracharya की धार्मिक सभा में तवज्जो नहीं मिली। Social Media पर लोग कह रहे हैं कि स्वामी जी के सामने ओवर एक्टिंग कर रहा था, जिसे स्वामी जी ने सही रास्ता दिखा दिया। कई एक्स यूजर्स ने यह वीडियो Social Media platform X पर साझा किया है। हालांकि कई Social Media यूजर्स यह आरोप लगा रहे हैं Abhinav Arora के माता पिता ने पैसे और पब्लिसिटी के लिए उनसे यह करवाया है। उनका कहना है कि यह सब ढोंग है, Abhinav अन्य आम बच्चों की तरह ही है, उनमें कोई दैवी शक्ति नहीं है। क्या वजह हो सकती है Rambhadracharyaji के Abhinav को Stage से नीचे उतारने के पीछे? आप भी दीजिए अपनी राय।